मुझपरपुर जीले के पत्रकारों ने हरिया के पत्रकार बीमल मंडल जी की हत्या के खिलाप आक्रोस मार्च निकाला इससे पहले अमर सहीत खुदी राम बोस असमारक अस्तल पर पत्रकारों ने सर्धानली सभा का आयोजन किया सरधांजली सभा में पत्रकारों ने अपनी सुरक्षा पिरीत परिवार को नयाय वा सुरक्षा देने की मांग रखी असमारक अस्तल से अक्रोस मार्च निकाला जो मुखे मार्क्स से गुजरते हुए कमिस्नर कर्याले, आईजी कर्याले, एसडियो कर्याले होते हुए समहरनाले परिसर में समाप्थ हुआ सभा को संबधित करते हुए वरिये पत्रकार अमरेंदर तिवारी ने कहा कि अररिया के रानी गंज निवासी वरिये पत्रकार बीमल मंडल को अपराधियों ने कोली मार कर हत्या कर दी मंडल सुभा घर में सोई हुए थे अपराधियों ने बिमल भाया कह कर आवाज दी और उनके घर से निकलते ही सीने में गोली मार दी घटना अस्तल पर ही मौत हो गई है उन्होंने पिरित परिवार की सुरक्षा 25 लाख मुहाबजा मिर्तक के बच्चों को सरकारी खर्च पर पढ़ाई की बेवस्ता करने प्राधियों को स्पीडी टायल चला कर सजा देने की मांग रखी है उन पर संकट है तो हम मांग करेंगे कि बिमल मंडल जी की हत्या हुई है उनके परिवार की सुरक्षा उनके दो बच्चे उनका पढ़ाई का खर्च सरकार उठावे इसके साथ परिवार को 25 लाख का मुवजा और जितने भी हमारे पत्रकार है इन सभी लोगों की सुरक्षा मांग करते हैं कि इस जिले के जितने भी पत्रकार हैं सभी की सुची बनाकर उनके संबंदी थाना अधिकारी को दिया जाए कि कि किसी भी जनुरत हो आफ़त पढ़े वह पत्रकार कॉल करें तो थाना अधक्ष उसको सुरक्षा दे या हम इसा उसर को मांग करते हैं ना जु परिवारों को दे ताकि उनके बच्चे का भरन पोशन हो सके क्योंकि उनका परिवार पत्रकारिता पर ही निरुपड़ता और उसी ब्यक्ति पर निर्बर था जो हमारे बीच के पत्रकार थे जिनको अपराधियों ने सुवाले सुवा घर में घुश करके गोली मार दिया पतरकार नहीं सुरक्षित है पुलिस नहीं सुरक्षित है विहार सरकार और केंदर सरकार क्या कर रही है आखिर केबल डिगडिगया पिटने में लगे हुए है अपने चुनाव की तरह से सरकार को हम अगाज करते हैं कि आप अगर नहीं जागे पतरकारों की सुरक्षा विवस तो सब्सक्राइब लग संगा मिम्क्राइब थेbooks शहरुं करता है। लग करता है है। समय रहते पतरकारों की सुरक्षा बेवस्ताथ मोहिया कराया गया तो अंदोलन समात हो जाएगा नहीं तो अंदोलन चारी रहेगा और दबाया पिर आइकन हमारे वीडियो सबसे पहले देखने की